Welcome to our channel N C E R T novel. आज मैं आपको science का chapter two components of food पढ़ाने जा रही हूँ। इसमें हम लोग आ, हम लोग ने चैप्टर वन में पढ़ा था इंग्रेडिएंट्स के बारे में कि किसी भी आ, जो आइटम होते हैं फूड आइटम्स, उनके इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं। जैसे हमने राइस के बारे में पढ़ा था, जो बॉइल्ड राइस होते हैं उसमें इंग्रेडिएंट्स क्या क्या होते हैं, जैसे वाटर और रॉ राइस होता है। तो अब हम इस हमारे ऑब्जेक्टिव हैं, इसमें हम उसके आगे पढ़ने जा रहे हैं। फूड क्या होता है ये तो पढ़ेंगे, पढ़ ही चुके हैं। अब हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि फूड के कंपोनेंट्स क्या होते हैं, आगे उसको फर्दर देखने वाले हैं। उसमें हम पढ़ेंगे मेनली न्यूट्रिएंट्स, और जो भी हमारे न्यूट्रिएंट्स हैं उनसे रिलेटेड हम टेस्ट करेंगे और अदर न्यूट्रिएंट्स के बारे में भी पढ़ेंगे। अब हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले तो ये बताया गया हमें ये करना है कि अपना इंडिया का मैप लेके बैठना है, उसमें मार्क करना है कि डिफरेंट डिफरेंट स्टेट कहाँ पर हैं और वहाँ पर क्या क्या डिशेस ली जाती हैं खाने में। जैसे पंजाब में मक्की की रोटी, सरसों का साग लिया जाता है, या आंध्र प्रदेश में अगर देखा जाए तो कुंदरू, तूर की दाल ली जाती है। अलग अलग स्टेट में अलग अलग फूड वैरायटी रहती है। तो हमें एक चार्ट बना लेना है और ये हमारी एक्टिविटी वन है, इसमें हमें चार्ट बना लेना है। चार्ट बना के वहाँ के डिशेस को इस टेबल, जैसे ये टेबल में दिखा रहे हैं वैसे अरेंज करना है। ठीक है, तो हम अपने टॉपिक पे आते हैं। ये एक्टिविटी करने के बाद आप मुझे अपने कमेंट बॉक्स में एक चार्ट बना के सेंड कीजिएगा, मैं उसे देखूंगी आपने किया कि नहीं किया। अब हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि what do different food items contain, हमारे फूड आइटम्स में क्या क्या होता है। हमने पहले पढ़ा था इंग्रेडिएंट्स के बारे में, जैसे कि आ, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं। अब वो डिपेंड करता है कि वो प्लांट सोर्सेज हैं कि एनिमल सोर्सेज हैं से आते हैं, वो किस सोर्सेज से आते हैं, हम लोग ये भी पीछे चैप्टर में पढ़ चुके हैं। अब हम मेनली देखने जा रहे हैं कि ये जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, इन इंग्रेडिएंट्स के और फर्दर कंपोनेंट्स क्या होते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ मेनली पढ़ने जा रहे हैं न्यूट्रिएंट्स। न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? Ingredients contain some components that are needed by our body, these components are called nutrients. ठीक है, तो ये जो कंपोनेंट्स होते हैं ये कहलाते हैं न्यूट्रिएंट्स। तो जैसे कि हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें हमें दिख रही हैं यहाँ पर, तो इसमें हमारे क्या क्या कंपोनेंट्स हैं। अब ये कंपोनेंट्स क्या होते हैं? तो कंपोनेंट्स हमारे होते हैं मेजर कंपोनेंट्स और माइनर कंपोनेंट्स, या हम उसको किसी भी तरह से उसको रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि मेजर, माइनर, मेजर, अदर, जैसे भी चाहें। तो यहाँ पे ये बताया गया है जो मेजर कंपोनेंट्स हैं वो मेनली आपके यहाँ पे तीन हैं। का मेनली है कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड फैट्स, और अदर में आपके आ जाते हैं विटामिन्स एंड मिनरल्स।
ठीक है। और और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं, वो हम आगे चैप्टर में डिटेल में पढ़ते हैं धीरे धीरे। अब सबसे पहले हम ये देखेंगे, हमने ये समझ लिया कि ये जो हमारे फूड आइटम्स हैं इनमें कार्बोहाइड्रेट्स का है, न्यूट्रिएंट्स हैं, कार्बोहाइड्रेट है, फै, फैट है और प्रोटीन है। लेकिन हम कैसे जानेंगे कि ये जो राइस हमें दिख रहा है इसमें कार्बोहाइड्रेट है कि फ़ैट है या प्रोटीन है? तो इसके लिए हम कुछ एक्टिविटीज़ करेंगे या कुछ हम टेस्ट करेंगे इन तीनों न्यूट्रिएंट्स से रिलेटेड। तो सबसे पहले आपको ये बताना है कि इनके लिए हमें कुछ केमिकल की ज़रूरत पड़ेगी और इन केमिकल्स को हमारी टीचर लैब में तैयार कर देगी। ठीक है, तो उसके बाद हम इसको एक एक अपना टेस्ट स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमें ये करना है कि टेस्ट ट्यूब ले लेना है और टेस्ट ट्यूब को बिल्कुल क्लीन कर लेना है। उसके बाद हमें ये ये एक्टिविटी स्टार्ट करने से पहले आपको ये बताना ज़रूरी है कि हमें क्या करना चाहिए। कुछ केमिकल्स हैं जो हमें तैयार करना चाहिए। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ, a dilute solution of iodine can be prepared by adding a few drops of tincture iodine to a test tube half filled with water. यहाँ पे हमें एक टेस्ट ट्यूब लेनी है, टेस्ट ट्यूब को हाफ फिल्ड करना है वाटर से और वाटर डिस्टिल वाटर लेना होता है हमें यहाँ पे। और उसके बाद उस वाटर को लेने के बाद उसमें टिंचर डाल देना है, few drops of tincture iodine का जो टिंचर होता है उसे डाल के ये एक सॉल्यूशन तैयार करना है। दूसरा एक सॉल्यूशन तैयार करना है हमें कॉपर सल्फेट, ये आपकी टीचर करेगी, आप लोग इन केमिकल से दूर ही रहिएगा। कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन हमें बनाना है, वो हम कैसे बनाएंगे, हम two gram solid copper sulphate ले लेंगे और उसको हंड्रेड एम एल वाटर में डिसॉल्व करके एक सॉल्यूशन ये बना लेंगे। उसके बाद हमें कॉस्टिक सोडा यानी कि N A O H sodium hydroxide का एक सॉल्यूशन बनाना है, जिसमें हमें ten gram solid sodium hydroxide ले लेना है, जो कि हंड्रेड एम एल वाटर में उसको तैयार करके उसका एक सॉल्यूशन बना लेना है। अब सबसे पहले हम टेस्ट करने जा रहे हैं, ये हम देख रहे हैं कि राइस, हम कोई भी डिश ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं हम यहाँ पे राइस लें, हम यहाँ पे पोटैटो ले सकते हैं, आपको जो पसंद हो आप लें। ठीक है, तो सबसे पहले हम स्टार्च का टेस्ट करने जा रहे हैं या कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट करने जा रहे हैं। उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले जैसे कि बच्चे आप देख रहे हैं कि ये क्या कर रहे हैं, पोटैटो उन्होंने यहाँ पे लिया है, आलू को ले लिया है और आलू को काटा है। काट कर उसमें उन्होंने कच्चा आलू हमें यहाँ पे लेना है, रॉ पोटैटो ज़रूरी है। तो रॉ लेने के बाद हमें इसे कट करना है और कट करने के बाद ये सोल्यूशन हमारा बना हुआ आयोडीन जो भी हमने पहले प्रिपेयर किया था उसे टू से थ्री ड्रॉप्स डाल देना है। जैसे हम यहाँ पे टू से थ्री ड्रॉप्स डालते हैं, हम देखते हैं कि अगर ये हमारा जो कलर है ब्लू ब्लैक हो जाता है तो ये बताता है कि इस ये जो आ, हमने पोटैटो लिया था इसमें न्यूट्रिएंट कार्बोहाइड्रेट है। और अगर ये ब्लू ब्लैक कलर नहीं आता तो हम समझ जाते हैं कि इसमें कार्बोहाइड्रेट नहीं है। तो इस तरह से हम बहुत सी चीज़ें ले सकते हैं और उसमें पता कर सकते हैं कि किस आ, किस सोर्स में क्या है, किस जैसे कि हमने पोटैटो लिया तो हमें पता चला इसमें कार्बोहाइड्रेट है। अब हम यहाँ पे कोई और भी वेजिटेबल ले सकते हैं और उसमें देख सकते हैं कि इसमें कार्बोहाइड्रेट है या नहीं है या कुछ और अदर चीज़ें हैं तो उनको हम देख लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा स्टार्च का या कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट कंफर्म हो जाता है कि ये पोटैटो है, इसमें क्या है, हमारा कार्बोहाइड्रेट न्यूट्रिएंट है।
अब हम ऐसे नेक्स्ट लेंगे। अब हम यहाँ पे प्रोटीन का टेस्ट करेंगे। अब पहले हमें पता होना चाहिए कि प्रोटीन का टेस्ट करने जा रहे हैं तो उसके लिए हम क्या क्या ले सकते हैं। हम एग ले सकते हैं, हम मीट ले सकते हैं, हम मिल्क ले सकते हैं, हम बहुत सी चीज़ें उसमें अपने लिए ले सकते हैं, हम आ, आ, कोई भी दालें ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है यहाँ पर, सबसे पहले हमें टेस्ट ट्यूब को बिल्कुल क्लीन करना है और क्लीन करने के बाद उसमें जो भी जैसे हम दाल लेते हैं तो दाल को अच्छी तरह से उसका पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद उसे वाटर में मिला के, थोड़े से वाटर में मिला के उसे स्मॉल क्वांटिटी ही लेना है और वो लेकर उसमें टेन ड्रॉप्स हमें वाटर डालना है और उसके बाद उसको अच्छे से शेक करना है। शेक करने के बाद उसमें हमें टू ड्रॉप्स सोल्यूशन जो हमने कॉपर सल्फेट का बनाया है और टेन ड्रॉप्स हमने जो कॉस्टिक सोडा का सोल्यूशन बनाया है वो उसमें डाल देना है। उसके बाद उसे हमें बहुत अच्छे से शेक करना है, हिलाना है, हिला के उसे कुछ देर के लिए रख देना है। फिर हम देखेंगे कि जो हमारा सैंपल हमने जो लिया था, जैसे इन्होंने यहाँ पर एग वाइ एग का वाइट जो पोर्शन होता है वो लिया है, ये आपको दिख रहा होगा। हम यहाँ पे कुछ भी ले सकते हैं, दाल का सोल्यूशन ले सकते हैं या जो भी, लेकिन रॉ लेना है। आ, कोशिश करेंगे कि बॉइल्ड ना लें तो अच्छा रहेगा, जो रिजल्ट्स होते हैं वो वरना उसमें प्रॉब्लम होती है आने में, ठीक है। तो जैसे कि इन्होंने यहाँ पे लिया और ये देख रहे हैं कि इसका कलर क्या कैसे चेंज हो रहा है, वॉलेट कलर में ये चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये कंफर्म करता है कि ये जो हमने लिया था न्यूट्रिएंट, ये जो हमने लिया था कंटेंट, तो ये इसमें प्रोटीन है, ठीक है। ये कंफर्म कर देगा कि इसमें प्रोटीन है। पहले हमने टेस्ट किया तो उसमें पता चला हाँ ब्लू ब्लैक आ रहा है, यानी कि वो कार्बोहाइड्रेट है, और यहाँ पे वॉलेट कलर शो कर रहा है कि यहाँ पर प्रोटीन है। तो हमने अपने दो न्यूट्रिएंट्स के टेस्ट कर लिए, एक हमने कार्बोहाइड्रेट के टेस्ट किया, फिर प्रोटीन का टेस्ट किया, और अब हम टेस्ट करने जा रहे हैं फैट्स का। फैट का टेस्ट करना बहुत आसान है, आप भी जानते होंगे जो ऑयल होता है उसे ही फैट कहते हैं, ठीक है। जो ऑयल है या ये फैट है इसको हम कैसे पता कर सकते हैं? आप लोगों ने सबने अपनी कैंटीन में समोसे ज़रूर खाए होंगे। तो हमेशा जब हम लोग को पेपर में समोसे मिलते थे तो टिश्यू पेपर हम उसमें लगाते थे। तो टिश्यू पेपर लगाने से क्या होता है, एक ऑयल सा उसमें आ जाता है। तो ये ऑयल ही बताता है कि ये जो कंटेंट, ये जो हमने समोसा लिया था इसमें क्या है, फैट है। तो इसके लिए कोई टेस्ट की ज़रूरत नहीं है और ये हमें ऐसे ही पता चल जाता है कि इस कंटेंट में फ़ैट है कि नहीं। तो अभी हमें जब भी देखना होगा कि ये जो हमें कंटेंट मिला है, समोसा है, पूड़ी है, तो इसमें फ़ैट है कि नहीं। सपोज़ हम रोटी को चेक करें तो रोटी को हम देखेंगे, इसमें टिश्यू लगा के देखेंगे, अगर अगर हमें वहाँ पे ऑयल दिख रहा है यानी कि उसके अंदर फ़ैट है, अदरवाइज़ उसमें फ़ैट नहीं है। ये भी बता देना बहुत ज़रूरी है आप लोगों को कि जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो मेनली अभी हम लोग ने सिर्फ तीन पढ़े हैं, लेकिन इन तीन न्यूट्रिएंट्स के अलावा भी बहुत से न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। बहुत से विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, रफेज है, फाइबर्स हैं, तो ये भी हम आगे के चैप्टर में, आगे के पार्ट में इसको कंप्लीट करेंगे। फिर आगे हम ये भी पढ़ने वाले हैं कि बैलेंस डाइट क्या होती है, ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी होती है, फ़ैट कितना जाना चाहिए, कि हर चीज़ कैसे बैलेंस करके हम उसको ले जाएं अपनी बॉडी में, उसी को बैलेंस डाइट कहते हैं। हम इसके बारे में भी पढ़ेंगे। मेनली हमने इस चैप्टर में अभी सिर्फ इतना पढ़ना था कि फ़ैट क्या होता है, विटामिन प्रोटीन्स क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, और हम कैसे जानें कि हमारी जो जो हमारी डिश है, या हम दाल ले रहे हैं या हम एग ले रहे हैं, तो इसमें, या हम कोई समोसा खा रहे हैं, तो इसमें हमारे फ़ैट है कि नहीं है, इंग्रेडिएंट्स के ये कंपोनेंट्स हैं कि नहीं है। तो इस तरह से देखा जाए तो भी हमने इसको एनालाइज किया है। पहले हमने आगे पहले के चैप्टर में क्या किया था कि शुरू में सिर्फ फूड डिशेस पढ़े थे कि क्या होते हैं, इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं, ये पढ़े थे। फिर हमने फूड तो समझ लिया कि क्या होते हैं, उनके सोर्सेज समझ लिए। फिर हम अब ये देख रहे हैं कि इस जो इंग्रेडिएंट्स हमें पता चले हैं, ये इंग्रेडिएंट्स के अंदर भी कुछ होता है कि नहीं होता है। तो हमने इनको जाना कि जो हमारे इंग्रेडिएंट्स राइस हैं या इंग्रेडिएंट्स हमारे वीट हैं, जो भी हैं, बाजरा है, तो इसके अंदर पोटैटो हो गया, तो उसके अंदर क्या है, क्या इसके अंदर सिर्फ जो पोटैटो दिख रहा है पोटैटो है? तो नहीं, हमने पढ़ा फूड कंपोनेंट के बारे में कि नहीं, पोटैटो के अंदर हमने पढ़ा कि कंपोनेंट है, एक न्यूट्रिएंट्स है जिसका नाम है कार्बोहाइड्रेट। राइस के अंदर भी हमने देखा कि इसमें कार्बोहाइड्रेट है। अब आप ये टेस्ट करके ज़रूर देखिएगा। और इसके अलावा हमने अदर कंपोनेंट भी पढ़े, जैसे कोकोनट ऑयल है, फ़ैट है, तो हमने इसमें भी देखा कि इसमें फ़ैट है। और जो प्रोटीन से रिलेटेड है, जैसे कि हमारे वो हो गया, दालें हो गई हैं, एग हो गया, तो उसमें हमने जाना कि इसमें प्रोटीन है। अब एक बार हम इसको रिकैप कर लेते हैं। मेनली हमने न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ा, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड फैट। उसके बाद हमने ये हमारे मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं, ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप लोग ये भी पता करिएगा कि आप लोग ये करिएगा कि हमने तो आपको करके दिखाया, बताया टेस्ट, अब आप लोग एक एक उसको उठा के उसको लैब में टेस्ट करिएगा कि किसमें कार्बोहाइड्रेट होता है और किसमें नहीं होता है, और उसकी लिस्ट बनाकर मुझे कमेंट बॉक्स में सेंड कीजिएगा। ऐसी प्रोटीन के लिए लिस्ट बनाइएगा कि मिल्क में प्रोटीन ही होता है या कुछ और भी होता है, क्या जो हमें मीठा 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 लगता है क्या उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, क्या प्रोटीन का कोई टेस्ट होता है, फैट के कंपो और क्या क्या डिशेस होती हैं जिसमें फ़ैट होते हैं। तो ये आप मुझे ऑब्ज़र्व करके, जो आप घर में अभी फ़िलहाल कर सकते हो, तो आप उसको ऑब्ज़र्व करके मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिएगा। इसके अलावा हमने जैसे कि बताया आपको कि हम लोग अदर न्यूट्रिएंट्स के बारे में भी पढ़ने वाले हैं आगे के पार्ट में, तो हम आगे के पार्ट में roughage, other nutrients, vitamins, minerals, इनके बारे में पढ़ेंगे। मेनली बैलेंस डाइट और बैलेंस डाइट ना लेने से जो बॉडी में प्रॉब्लम आती है वो भी हम पढ़ेंगे। ओके, तब तक के लिए फिर आप वेट कीजिएगा और मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में मिलती हूँ। Thanks watching for this video.
Please review, recommend and share. और हमारे इसमें नीचे और भी लिंक दिए गए हैं, आप उसमें भी जा सकते हैं और पहले की मेरी जो वीडियो है उसे भी देख सकते हैं। और तब तक के लिए बाय बाय।